नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हमने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था कि किस तरह से अपनी पेमेंट की रिकवरी की जाती है। अगर आप किसी बायर को क्रेडिट पर माल देते हैं तो उसको किस तरह से सेव किया जाता है। तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि सर आपने बताया था कि बिजनेस में पेमेंट की रिकवरी करने के लिए हमें हमेशा माल जब क्रेडिट पर दें तो एक पीडीसी रिसीव कर लेना चाहिए। PDC stands for post dated cheque. लेकिन बहुत सारे बिजनेसमैन ने कमेंट किया कि सर जब हम पीडीसी लेकर काम करते हैं तो कई बार वो क्लाइंट या वो बायर या वो पार्टी उस पोस्ट डेटेड चेक को बाउंस करा देता है, तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो फ्रेंड्स, आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए और उस पर बातचीत करने के लिए आज के हमारे स्पेशल गेस्ट हैं Advocate Yogesh Aggarwal ji, CEO and founder director Juris law office, जो प्रैक्टिस करते हैं दिल्ली हाई कोर्ट में। तो योगेश जी, सबसे पहले तो आपका इस वीडियो में बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है।
Thank you sir, thank you very much.
जी, तो योगेश सर, हमने कुछ दिन पहले एक बिजनेस वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि जो लोग क्रेडिट पर मटेरियल सेल करते हैं वो किस तरह से अपनी पेमेंट को सेव करें और सिक्योर करें। लेकिन उनमें से कई लोगों के क्वेश्चंस थे कि सर जब हम पोस्ट डेटेड चेक भी ले लेते हैं तब कई बार क्लाइंट या बायर हमारा पोस्ट डेटेड चेक बाउंस करवा देता है, मतलब उसके पास पेमेंट अवेलेबल नहीं होती और बड़ी मुश्किल हो जाती है अपनी पेमेंट को रिकवर करने में। तो उसका क्या प्रावधान है, कानून के तहत हम किस तरह से अपनी पेमेंट को रिकवर कर सकते हैं, इस पर थोड़ी जानकारी हमारे व्यूवर्स को जरूर दें।
धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने आज मेरे को इस टॉक शो के अंदर बुलाया।
जी।
तो मैं आपके सभी व्यूअर्स को बताना चाहता हूँ कि अगर आपका कोई भी चेक बाउंस होता है तो लॉ में इसका प्रावधान दिया गया है, स्पेशल इसके लिए एक्ट बनाया गया है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, जिसके अंदर सेक्शन 138 के अंतर्गत हम एक मुकदमा डाल सकते हैं अगर आपका किसी ने चेक बाउंस करा है तो उसके अगेंस्ट।
जी। ओके, तो इसका प्रोसेस क्या रहेगा वकील साहब, आप मुझे बताएं कि किस तरह से हम उस बायर के प्रति, ताकि हमारे रिलेशन भी बने रहें, शुरुआत में ऐसा ना हो कि कई बार कि पेमेंट रिकवरी के चक्कर में बिजनेस रिलेशन खराब हो जाए, क्या सावधानी बरतें और यदि फिर भी पेमेंट नहीं मिलती तो किस तरह से उसको रिकवर किया जाए।
जी देखिए, इसके अंदर बड़ा स्पेसिफिक लॉ है ये, और मैं आपको इसका स्टेप बाय स्टेप एक प्रोसीजर बता देता हूँ जो आपको ध्यान रखना चाहिए।
जी।
अगर आपने किसी से चेक लिया है और वो बाउंस हो जाता है तो उसके अंदर मेन सबसे पहले आपको देखना है बाउंस होने के रीजंस क्या हैं।
जी।
स्पेसिफिक तीन रीज़न जो होते हैं जिसके अंदर हम चेक बाउंस पे जनरली कोर्ट के अंदर जाते हैं।
जी।
या तो आपका चेक जो है वो इनसफिशिएंट बैलेंस के कारण बाउंस हुआ है।
ओके, मतलब जो बायर था उसके अकाउंट में बैलेंस नहीं है।
जी, उन्होंने बैलेंस नहीं था उन्होंने और वो आपको चेक दे दिया है।
जी।
सेकंड रीज़न हो सकता है उन्होंने स्टॉप पेमेंट करा दी है। और थर्ड मेन रीज़न कई बार देखने को मिलता है इसके अंदर एक्सीड अरेंजमेंट होता है।
हम्म।
तो ये तीन रीज़न जनरली पाए जाते हैं, इसके अलावा भी कुछ रीजंस हैं, लेकिन आज हम इन तीनों के ऊपर बात करते हैं कि हमें क्या करना चाहिए इन कंडीशंस के ऊपर।
जी।
देखिए, ये तीन रीज़न है जो मेनली 138 एनआई एक्ट को अट्रैक्ट करते हैं।
ओके।
तो अगर किसी कोई पर्सन आपको चेक देता है और वो बाउंस हो जाता है इन रीजंस के कारण, तो आप इमीडिएटली, इसमें बड़ा स्पेसिफिक लॉ है डॉक्टर साहब, हमें इमीडिएटली विद इन थर्टी डेज उनको डिमांड नोटिस भेजना होता है।
जी। ओके।
तो अगर आप वो तीस दिन तक डिमांड नोटिस नहीं भेजते हैं तो आप चेक बाउंस का केस उनके अगेंस्ट नहीं फाइल कर सकते।
मतलब यदि किसी का चेक बाउंस होता है तो विद इन थर्टी डेज हमें एडवोकेट के थ्रू एक नोटिस सर्व करना चाहिए।
जी। जी बिल्कुल, आपको एक डिमांड नोटिस भेजना होगा तीस दिन के अंदर अंदर, और तीस दिन के बाद वहाँ पर आप जो डिमांड नोटिस भेजेंगे उसके अंदर पंद्रह दिन का टाइम दिया जाता है कि आपने ये चेक हमारे को इशू करा था फला पर्टिकुलर चीज़ के बदले में, या आपने जो भी उनको माल दिया है या आपका कोई और ट्रांजेक्शन है, तो आप उसके अंदर स्पेसिफिक बताएंगे कि आपने हमारे को ये चेक दिया था जिसके अंदर आपकी ये लाइबिलिटी बनती है और इसका ये पैसा आपको मेरे को इस डेट तक रिटर्न करना था, जिसके बदले में आपने मेरे को एक चेक इशू करा और ये चेक बाउंस हो गया है, इस कारण से मैं आपको इंटीमेट करता हूं और ये डिमांड करता हूं कि पंद्रह दिन के अंदर मेरे को ये पेमेंट आप जमा कर जमा कीजिए या पंद्रह दिन के अंदर मेरे को ये पेमेंट दीजिए, अदरवाइज मैं आपके खिलाफ लीगल एक्शन through court of law लूंगा।
जी। जी। हम्म। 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 जी। लूंगा। हाँ, तो मैंने देखा कि मोस्ट ऑफ द टाइम जब किसी को हम नोटिस सर्व करते हैं तो ज़्यादातर व्यापारी तो नोटिस पर ही पेमेंट दे देते हैं, क्योंकि कोई भी कानूनी पचड़े में पड़ना नहीं चाहता, चाहता नहीं है कि उसके बिजनेस में किसी भी तरह का कोई कानूनी प्रावधान आए, किसी तरह की समस्या हो।
जी। जी। जी।
तो लेकिन उसके बावजूद भी अगर वो नोटिस पर पेमेंट नहीं देता है तो अगले स्टेप्स और प्रावधान क्या होंगे, थोड़ा इसके बारे में बताएं।
जी, इसके बारे में बात करते हैं। अगर पंद्रह दिन का आप टाइम देते हैं नोटिस के अंदर, अगर वो पंद्रह दिन में पेमेंट कर देता है तो आपका पर्पस सॉल्व हो जाता है।
जी। जी।
अगर पंद्रह दिन के अंदर आपके पास पेमेंट नहीं आती है तो इमीडिएटली आप कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं और उनके खिलाफ एक 138 एनआई एक्ट के अंदर केस को दायर कर सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ सर, ये जो 138 का केस होता है ये क्रिमिनल नेचर का केस होता है और इसके अंदर जो सजा का प्रावधान है, किसी भी पर्सन को अगर यहाँ पर गिल्टी माना जाता है, गिल्टी प्रूव होता है वो केस के अंदर, तो उसको दो साल तक की सजा और double the amount of the cheque as a fine उसको देना पड़ सकता है।
ओके। जी। तो double the fine of the cheque value plus जो उसका कोर्ट का जो खर्चा हुआ वो भी हम डिमांड कर सकते हैं।
जी, डॉक्टर साहब, ये एक तरह का क्रिमिनल केस है, ये रिकवरी केस नहीं है। यहाँ पर हम कोई भी चीज़ डिमांड नहीं करते हैं।
जी। ओके, सिर्फ हम चेक के अगेंस्ट पेमेंट मांग सकते हैं।
यहाँ हम जी, यहाँ पर हम चेक bounce का केस डालते हैं, जो एक तरह का क्रिमिनल नेचर का केस है, जहाँ पर एक ये माना जाता है कि अगर किसी ने किसी को चेक दे करके bounce कराया है तो उसने हमारे लॉ के अकॉर्डिंग एक क्राइम कराया है, तो हम एक कंप्लेंट केस इसके अंदर फाइल करते हैं और कंप्लेंट केस के अंदर अगर वो गिल्टी प्रूव होता है तो उसको दो साल तक की सजा और डबल द अमाउंट द का फाइन कोर्ट उसको लगा सकती है।
हम्म। हम्म। जी। ठीक है, देगा। ओके, तो वकील साहब एक बात मैं यहाँ पूछना चाहता हूँ, तीन केसेस आपने बताए, तीन तरीके आपने बताए जिस तरह से चेक bounce हो जाता है। सबसे पहला इनसफिशिएंट फंड, जिसकी वजह से चेक bounce हो गया, या स्टॉप पेमेंट, क्लाइंट ने पेमेंट ही स्टॉप करवा दिया।
इनसफिशिएंट फंड जी,
तीसरा आपने बताया था एक्सीड अरेंजमेंट, तो ये क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बताएं।
एक्सीड अरेंजमेंट। जब भी आप कोई चेक प्रेजेंट करते हैं बैंक के अंदर तो आपको वहाँ से एक रिटर्निंग मेमो मिलता है जब चेक bounce होता है, तो वहाँ पर बहुत सारे रीजंस दिए होते हैं, उनमें से एक रीज़न होता है exceed arrangement.
जी।
Exceed arrangement generally जब आता है जब आप कोई चेक लगाते हैं और ये सोच करके लगाते हैं कि मैंने एक दूसरा चेक कोड अपने बैंक के अंदर डाला हुआ है जो पास हो जाएगा और वो पास होने के बाद मेरा ये चेक भी पास हो जाएगा।
हाँ, मतलब कई बार मुझे जो पेमेंट आ, किसी को करनी है, मेरे बाहर से किसी के मेरे पास पेमेंट आनी है, तो मैंने सोचा कि ये अमाउंट ट्रांसफर हो जाएगा तो उसके बदले ये चेक कट जाएगा, तो इसको एक्सीड अरेंजमेंट कहते हैं।
जी। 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 जी, और उसके अंदर तो ये एक्सीड अरेंजमेंट के तरीके से माना जाता है कि वो चेक नहीं, वो चेक पास नहीं हुआ या वो चेक अभी कोर्ट
जी। हाँ, मतलब गलती से पहले bounce हो गया और बाद में वो क्लियर हुआ।
जी जी वो चेक अभी बैंक के अंदर लगा नहीं है और ये चेक पहले लग गया, जिसके कारण ये चेक bounce हो गया।
हम्म। जी, तो इस इस केस में किस तरह से रिकवरी की जा सकती है?
देखिए, इसके अंदर मैंने आपको बताया इन तीनों रीजंस के ऊपर आप through court of law 138 I act के अंदर कंप्लेंट केस फाइल करके आप इसको एक्यूज को बुला सकते हैं और कोर्ट के थ्रू ये रिकवरी केस नहीं है, ये एक क्राइम है।
आसानी से रिकवर।
अगर आपको रिकवरी करनी है पैसे की तो इसके अलावा साइड बाय साइड एक सिविल केस भी आप फाइल कर सकते हैं पर्सन के अगेंस्ट।
ओके, तो इसका मतलब चेक bounce एक क्रिमिनल केस है और सामने वाले व्यक्ति को उसमें सजा का प्रावधान है।
क्रिमिनल केस है, सजा का प्रावधान है।
इसी वजह से ज़्यादातर व्यापारी वर्ग कभी भी प्रयास नहीं करते कि उनका चेक bounce हो। अगर bounce हो गया, most of the time notice पे वो सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, नहीं होती है तो 138 रजिस्टर करने पर कानून के थ्रू हम लोग वो पैसा रिकवर कर सकते हैं, पेमेंट ले सकते हैं।
जी।
तो योगेश अग्रवाल जी, थोड़ा हमारे व्यूवर्स को ये बताएं कि अगर हमें 138 का केस रजिस्टर करना है तो उसका प्रोसीजर क्या है, कौन-कौन से स्टेप्स हमें फॉलो करने हैं?
इसको जी डॉक्टर साहब, देखिए, अगर आपको 138 का केस कोर्ट के अंदर कंप्लेंट केस दायर करना है, उसका सबसे पहला प्रोसीजर मैंने आपको बताया, आपको 30 दिन के अंदर डिमांड नोटिस भेजना होगा, जिसके अंदर हम 15 दिन का टाइम देंगे कि 15 दिन के आप पेमेंट कराइए, otherwise will take legal action against you.
जी।
अगर वो पंद्रह दिन के अंदर पेमेंट नहीं जमा कराते हैं तो आपके पास फर्दर तीस दिन का और टाइम मिलता है जिसके अंदर आप कोर्ट के सामने कंप्लेंट केस फाइल कर सकते हैं। अगर आप तीस दिन के अंदर केस नहीं फाइल करते हैं तो आपका ये केस इनफ्रक्चुअस हो जाएगा, फिर आपके पास क्रिमिनल केस फाइल करने की अपॉर्चुनिटी खत्म हो जाएगी और फिर आप अपने पैसे खाली सिविल केस फाइल करके ही रिकवर कर सकते हैं।
ओके, इन केस अगर समय डिले हो गया है तो हम लोग क्रिमिनल केस की जगह सिविल केस करके भी अपना फंड, अपना अमाउंट रिकवर कर सकते हैं।
सिविल केस जी रिकवर कर सकते हैं। जनरली हम सजेस्ट करते हैं कि अगर ऐसा कोई अमाउंट है तो आप दोनों केसेस के लिए जा सकते हैं। आप क्रिमिनल केस 138 के अंदर फाइल कर सकते हैं और साइड बाय साइड आप सिविल केस भी फाइल कर सकते हैं।
ओके।
इसमें एक चीज़ और आप ध्यान रख सकते हैं, जनरली हम अवेयरनेस नहीं होती कि हमें कोर्ट केस कैसे फाइल करना है इसके अंदर।
जी।
तो डॉक्टर साहब मैं इसमें यही बोलूँगा कि जैसे ही आपका कोई Cheque bounce होता है तो आप इमीडिएटली किसी भी अच्छे एडवोकेट को अप्रोच करेंगे और उनको जाकर के अपना सारा डीलिंग्स बताएंगे, जिसके अंदर आपकी जिस भी तरह की ट्रांजैक्शन है, अगर आपकी कमर्शियल ट्रांजैक्शन है तो उससे रिलेटेड इनवॉइसेस, अगर आपका कोई लोन ट्रांजैक्शन है तो लोन का एग्रीमेंट, और अदरवाइज जो भी आपकी ट्रांजैक्शन है उनके पेपर लेकर के जाएंगे, एक डिमांड नोटिस भेजेंगे और within thirty days demand notice apply होने के बाद आपको ये केस दायर कर देना
जी। जी। अमूमन कितना समय लगता है जब हम एक 138 का केस रजिस्टर करते हैं तो कितना समय लगता है हमारी पेमेंट को रिकवर करने में, ये जरूर जानना चाहते हैं व्यूअर्स।
है। डॉक्टर साहब मैं इस पर कोई कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, जो जजमेंट्स हैं, उसके अकॉर्डिंग 138 एक समरी ट्रायल है और समरी ट्रायल को विद इन सिक्स मंथ्स कोर्ट को समअप करना होता है।
जी। ओके,
बट हमारे कोर्ट के अंदर पेंडेंसी बहुत है केसेस की, जिसके कारण ये सिक्स मंथ्स के अंदर समअप नहीं हो पाते हैं। तो इट डिपेंड, ये डिपेंड करता है कि आपका कोर्ट, आपका केस किस कोर्ट के अंदर लगा है।
डिले हो जाते हैं।
तो मैं इस पर कोई कमेंट नहीं करूँगा।
ओके, तो फ्रेंड्स आज हमने जाना कि बिजनेस में Cheque bounce की प्रॉब्लम को भी सॉल्व किया जा सकता है और आपका पैसा यदि सही तरीके से रिकवर करें तो डूबेगा नहीं। आप लीगल से संबंधित अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो योगेश अग्रवाल जी के चैनल Advocate Yogesh Aggarwal को जरूर सब्सक्राइब करें, जो आपको लीगल से संबंधित, बिजनेस से संबंधित, रिकवरी से संबंधित और हर तरह की प्रॉब्लम के लिए सॉल्यूशन जरूर देंगे। तो योगेश सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद sir, thank you very much.